नमस्कार दोस्तों, PathFinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा 9/11 के ऊपर जारी करी गई एक डीक्लासिफाइड रिपोर्ट के बारे में। अमेरिका की सरकार ने आखिरकार 20 साल बाद एक ऐसे डॉक्यूमेंट को पब्लिक कर दिया है जिसमें Saudi Arabia के टॉप ऑफिशियल्स की संलिप्तता पाई गई है। ये क्या डॉक्यूमेंट है और इसमें Saudi Arabia पर कितने आरोप लगाए गए हैं, इन्हीं सब पॉइंट्स को हम डिस्कस करेंगे। और ये डॉक्यूमेंट अभी तक सीक्रेट क्यों रखा गया, आखिर यूएस सऊदी रिलेशंस में क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, इनको भी हम अभी डिस्कस करने जा रहे हैं। आगे बढ़े उससे पहले आपको बस इतना बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर मुझे इस आईडी पर जरूर फॉलो कीजिए। मेरे जो भी स्पेशल क्लासेस या प्लस कोर्सेज की क्लास है उनके अपडेट्स आपको वहां प्राप्त हो जाएंगे, नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाएगा जब भी मैं लाइव जाता हूँ। रविवार 19 सितंबर को मेगा कॉम्बैट आ रहा है। ये अभी तक का सबसे बड़ा कॉम्बैट होने वाला है क्योंकि यहाँ पर स्कॉलरशिप पूल हमने डबल से भी ज़्यादा कर दिया है और अगर आप इसमें हिस्सा लेते हैं तो आपको स्कॉलरशिप मिलना, कुछ ना कुछ स्कॉलरशिप मिलना तय है। तो इसमें हिस्सा ज़रूर लीजिए। पहले कमेंट में नीचे उसका लिंक मिल जाएगा, अभी एनरोल कर लीजिए वरना आप भूल जाएंगे और रविवार को 11 बजे की डेडलाइन मिस कर जाएंगे। और याद रखिए ये क्वेश्चंस लाइव अटेम्प्ट करने होते हैं, इनको आप बाद में अटेम्प्ट नहीं कर सकते। You have to take part in combat between 11 and 12। 20 साल पहले अमेरिका में हुए 9/11 के हमलों की जांच की जिम्मेदारी दी गई थी FBI को, Federal Bureau of Investigation. Federal नाम से ही आप समझ पा रहे होंगे कि ये केंद्रीय जांच एजेंसी है। तो ये अमेरिका में जो भी इंटरनल कोई घटना होती है, क्राइम होता है बड़े स्तर का, तो उसमें जांच करने के लिए ये देश की सर्वोच्च जांच संस्था है। जैसे आप इसका पैरेलल अगर भारत में देखना चाहें तो हमारे यहाँ पर होता है Central Bureau of Investigation CBI। तो जो भी टॉप मोस्ट या बड़े केसेस हैं वो सीबीआई के पास जाते हैं। आजकल खैर एनआईए भी करता है टेररिस्ट मामलों की जांच, लेकिन वहां पर FBI करती है, ठीक है। तो फर्क समझ लेना, कई लोगों को पता नहीं है कि FBI और सीआईए अलग है। तो सेंट्रल इंटेलिजेंस एजेंसी जो है वो विदेशी धरती पर जासूसी का काम करती है, वो अमेरिका की धरती पर काम नहीं कर सकती है, टेक्निकली उसको अलाउड नहीं है, ओके। FBI जितना भी अमेरिका की धरती पर कोई क्राइम होता है, उनके देश में अगर कोई क्राइम होता है तो उसकी जांच FBI के द्वारा करी जाती है। मैं छोटे मोटे क्राइम की बात नहीं कर रहा हूं, बड़े क्राइम जैसे कि टेररिस्ट अटैक एटसेट्रा। अब FBI की जो जांच रिपोर्ट थी, जो उन्होंने 9/11 के हमलों के बाद बनाई थी, सरकार को सबमिट करी थी, उस जांच रिपोर्ट को पूरी तरह से पब्लिक नहीं किया गया था। उसके 20-25 पन्नों को पूरी तरह से ब्लैकआउट कर दिया गया था जब वो रिपोर्ट जारी करी गई, और जनता को नहीं पता था कि उन 20-25 पन्नों में क्या है। और उस समय यही आरोप लगा था कि वो जो पन्ने ब्लैकआउट किए गए हैं उनमें Saudi Arabia के टॉप ऑफिशियल्स के साथ जो आतंकवादियों की बातचीत है या फिर उनकी सहायता है वही बताया गया है। तो इतने सालों तक कोई भी अमेरिकी सरकार इस बारे में कुछ भी कहने को तैयार नहीं थी, लेकिन फाइनली जो बाइडन ने इस रिपोर्ट को पब्लिक कर दिया है। तो 11 सितंबर 2021 जो ट्वेंटियथ एनिवर्सरी थी उस दिन, इसके 16 पेज है बाय the way, 20-25 नहीं है, 16 पेजेस जो हैं वो इन्होंने डी क्लासीफाई किए हैं। और ये डी क्लासीफाइड पेजेस जो हैं Saudi Arabia के ऊपर बहुत सारे आरोप लगाते हैं। तो ये क्या आरोप हैं इन्हीं के बारे में मैं बता देता हूं। देखो, सबसे पहला, Saudi Arabia की काउंसलेट से संबंधित कई लोगों ने यहाँ पर आतंकवादियों को अमेरिका में सहायता प्रदान करी थी लॉजिस्टिक्स के मामले में, यानी कि एक जगह से दूसरी जगह जाना, सामान पहुंचाना, उनको वहां पर ठहरने की व्यवस्था करना, तो इसमें उनका हाथ बताया गया है। अब सऊदी दूतावास के ऑफिशियल्स के साथ इन आतंकवादियों के संपर्क थे, ये तो यहाँ पर साबित हो गया, लेकिन क्या Saudi Arabia के खुद के देश के जो टॉप ऑफिशियल्स, टॉप मिनिस्टर्स हैं, क्या इनके साथ कोई डायरेक्ट लिंक था? इसके बारे में FBI कोई भी पुख्ता प्रमाण, प्रूफ नहीं दे पाया है। तो 9/11 को लेकर शुरुआत से ये डाउट्स थे कि इसमें Saudi Arabia का कहीं ना कहीं कुछ रोल तो है, क्योंकि जो 19 हाईजैकर्स थे, आतंकवादी थे, उनमें से 15 Saudi Arabia के थे, 15 सऊदी नेशनल्स थे। In fact Osama bin Laden, al Qaeda का जो हेड था, वो खुद Saudi Arabia का नेशनल था। हालांकि उसे Saudi Arabia ने 1991 में देश निकाला दे दिया था, लेकिन फिर भी उसके परिवार के लिंक्स थे वहां पर, काफ़ी सारी फंडिंग वो Saudi Arabia के लोगों से निकाला करता था for Afghanistan jihad and other activities as well. तो सन 2001 में भी तत्कालीन बुश प्रशासन पर भी ये आरोप लगे थे कि वो Saudi Arabia की सरकार या फिर रॉयल फैमिली को बचा रहा है कि कहीं ना कहीं उनके लिंक इस आतंकवादी हमले से तो नहीं जुड़े हैं। मामले की जांच जब FBI के हाथ में आई तो उसने कई सऊदी डिप्लोमेट से उस समय पूछताछ भी करी थी। हालांकि इसके बारे में तब जानकारी पब्लिक नहीं थी, लेकिन बाद में पब्लिक हो गई थी। तो उन्होंने Saudi Arabia के कई नागरिक और डिप्लोमेट्स, यानी कि जो एम्बेसी में काम करते हैं, उन लोगों से भी पूछताछ करी थी कि क्या आप हाईजैकर्स के संपर्क में थे, और अब जाकर ये मालूम चला है कि हाँ, उनमें से कई लोग हाईजैकर्स के संपर्क में थे। पर्टिकुलरली दो हाईजैकर्स का नाम यहाँ पर स्पेशली मेंशन किया जाता है, नवाज अल हाजमी और खालिद अल मिधार। ये दो जो हाईजैकर्स थे, ये जब यहाँ पर अमेरिका पहुंचे पहली बार, फरवरी 2000 की बात है, यानी कि हमले से लगभग डेढ़ साल पहले से ये लोग अमेरिका में थे। बाय the way, America पूरा शॉक्ड क्यों था? क्योंकि इन सभी आतंकवादियों ने हवाई जहाज उड़ाने की ट्रेनिंग तक अमेरिका में ली थी। ये लोग डेढ़ दो साल से वहां पर बैठे थे। तो जब ये पहली बार अमेरिका आए, कैलिफोर्निया पहुंचे, तो वहां पर इनकी मुलाकात एक Saudi Arabia के सिटीजन से हुई थी जिसका नाम था उमार अल बायूमी। और ये उमार अल बायूमी जो है, ये इनसे एक रेस्टोरेंट में मुलाकात करता है, उसके बाद इन्हें अपार्टमेंट दिलाने में भी मदद करता है। इनफैक्ट जहां ये खुद रहता था उसी बिल्डिंग में इन दोनों आतंकवादियों को भी अपार्टमेंट दिलवा दिया। अब ये बायूमी जो है, ये काफी इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है, क्योंकि ये रहता अमेरिका में था, लेकिन किसी समय ये Saudi Arabia की secret agency GID, general intelligence directorate का एक एजेंट हुआ करता था। तो ये पहले जीआईडी एजेंट था, Saudi Arabia की सरकार का इंटेलिजेंस एजेंट था, और बाद में ये अमेरिका में रहने लग गया था और वहां पर इसने इन दोनों आतंकवादियों की मदद करी थी। ये मीटिंग तो बिल्कुल कंफर्म्ड है। और इस पर FBI पहले से अपनी नजरें जमा कर बैठी थी। ये FBI के रडार पर पहले से था, क्योंकि इसने आतंकवादियों की मदद करने से पहले ही ओसामा बिन लादेन के एक साथी के साथ कम्युनिकेशन किया था, उससे फोन कॉल्स वगैरह पे बातचीत करी थी, और ये व्यक्ति ओसामा के काफी नजदीक हुआ करता था, ये एक लॉजिस्टिक्स फैसिलिटेटर था। तो उससे बात करने के कारण पहले से ये लोग इस पर नजर रख रहे थे। और बाद में जब उन्होंने अपने लॉग्स वगैरह देखे, क्योंकि देखो जब जब किसी पर नजर रखी जाती है तो वो नोट करते हैं कि कौन किससे कब किस समय ये आदमी मिल रहा है। तो बाद में जब ये पूरी FBI की जांच हो रही थी उस समय पता चला कि अच्छा, ये तो इन दो आतंकवादियों से तभी मिला था फरवरी 2000 में, हमले से डेढ़ साल पहले। इस डीक्लासिफाइड रिपोर्ट में बायूमी के अलावा एक और व्यक्ति का जिक्र है जो काफी आश्चर्यजनक है।
ये वाला जो Saudi Arabia का नेशनल था, ये 2001 में सऊदी दूतावास में काम करा करता था और इसको FBI ने 2015 में पूछताछ इससे करी गई थी और इसकी पूछताछ के बेसिस पर भी इस रिपोर्ट में काफ़ी कुछ लिखा गया है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि इस आदमी का नाम अभी भी इन्होंने ब्लैकआउट रखा है। अभी भी जो सारे डॉक्यूमेंट्स डीक्लासीफाई हुए हैं उसमें इसका नाम रिलीज नहीं किया गया है, पब्लिक नहीं किया गया है। तो ये सऊदी दूतावास यानी कि लॉस एंजलिस में जो इनकी एक कॉन्सुलेट का ब्रांच होता है, वहाँ पर यह काम किया करता था और इसके संपर्क में बायूमी भी था और दूसरे हाईजैकर्स भी थे। तो आप समझ रहे हो कि दूतावास के लोग इन हाईजैकर्स की मदद कर रहे थे और ये 2015 में जाकर FBI ने इसको इंटरव्यू किया था। अब ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं, ये by the way original documents के स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपको खुद चेक करने हैं तो जाकर vault dot F B I dot G O V से देख लेना। इन डॉक्यूमेंट्स में ये बात भी मेंशन करी गई है कि कैसे Saudi Arabia के ऑफिशियल्स फ़ोन कॉल पर संपर्क में थे अलकायदा के इन आतंकवादियों के साथ, और बाद में जब इनसे पूछा गया तो ये बता दें कि हमारी तो इनसे एक्सीडेंटल मुलाकात हो गई, यानी कि ऐसे राह चलते मिल गए और Saudi Arabia के थे तो हमने इनकी मदद कर दी, हमारे देशवासी थे इस हिसाब से। लेकिन बात यह है कि इन्हीं लोगों के कारण ये फ्लाइट स्कूल अटेंड कर पाए थे, इन आतंकवादियों ने फ्लाइट स्कूल में एडमिशन लिया, हवाई जहाज़ उड़ाना सीखा और अल्टीमेटली इन्होंने ये आतंकवादी हमले को अंजाम दिया। अब बायूमी तो ये कह रहा था कि ये चांस एनकाउंटर है, लेकिन FBI ऐसा नहीं मानता है, उसको लगता है कि ये सब पूरा प्लानिंग के साथ किया गया था, लेकिन इस पर ज़्यादा जानकारी ये नहीं हासिल कर पाए क्योंकि सीआईए ने इनकी मदद करने से मना कर दिया। और आप चाहें तो ये पॉज करके ये सारे स्टेटमेंट पढ़ सकते हैं, जो बातें मैं आपको बता रहा हूँ ये डिटेल में आप यहाँ सब देख सकते हैं। तीसरा जिक्र इस डॉक्यूमेंट में किया गया है फहाद अल थुमायरी के बारे में। फहाद अल थुमायरी भी एक सीनियर डिप्लोमेट है जो Saudi Arabia के लॉस एंजलिस स्थित दूतावास में काम करता था उस समय। He was an accredited diplomat, यानी कि ये सीनियर डिप्लोमेट था। और बाद में पता चला कि ये वहाँ के एक लोकल मस्जिद में एक्सट्रीमिस्ट फैक्शन को लीड कर रहा था। और 99 के एक फ़ोन कॉल में जब उसको ट्रेस किया गया बाद में तो पता चला कि फहाद अल थुमायरी जो है ये ऐसे लोगों के संपर्क में था जिन्हें बाद में USA ने आतंकवादी होने के शक पर अरेस्ट कर लिया और उन्हें ग्वांटानामो बे में रखा गया था। यानी कि ये भी अलकायदा से ही जुड़े हुए थे और इनके संपर्क में फहाद अल थुमायरी 99 से था। क्योंकि ये रिपोर्ट इतने सालों से क्लासिफाइड थी, यानी कि पब्लिक डोमेन में नहीं थी, तो 9/11 हमलों में मारे गए लोगों के परिवारजन, जो विक्टिम्स की फैमिलीज हैं, वो लगातार अब अमेरिकी सरकार से डिमांड कर रहे थे कि इस रिपोर्ट को पब्लिक किया जाए। कई राष्ट्रपतियों को उन्होंने ये गुहार करी। फाइनली जो बाइडन अभी जब राष्ट्रपति बने तब इनको भी ये चेतावनी दे दी इन परिवारों ने कि देखो अगर आप इस रिपोर्ट को डिक्लासीफाई नहीं करते हो तो 11 सितंबर 2021 को जो मेमोरियल सर्विस होने वाली है उसमें आप मत आना, उसमें शामिल होने की कोई ज़रूरत नहीं है, वरना वहाँ पर आपका हम विरोध करेंगे। तो जो बाइडन ने कुछ दिन पहले ही ये बोल दिया था FBI को कि डीक्लासीफाई कर दो, and then he went to this memorial service. ये वहीं की फोटोग्राफ है और इस मेमोरियल सर्विस के कुछ घंटे बाद ही 11 सितंबर को ये रिपोर्ट डीक्लासीफाई करी गई थी। अब Saudi Arabia की सरकार का इस पूरी रिपोर्ट पर क्या कहना है, तो देखो Saudi Arabia तो हमेशा से ये कहता है कि हमारा कोई डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट नहीं है। हाँ, हमारे देश के कुछ नागरिक ज़रूर आतंकवादी थे, लेकिन सरकार का उसमें डायरेक्टली कोई लेना देना नहीं था। जो सऊदी एम्बेसी है वॉशिंगटन में, जो मेन एम्बेसी है, उसने हमेशा से ये कहा है कि आप डीक्लासीफाई करो ना, हमें कोई डर नहीं है। Saudi Arabia वो अपने आप को किंगडम कहते हैं, it's Full name is kingdom of Saudi Arabia, K S A. तो किंगडम का आ, कोई भी यहाँ पर रोक टोक नहीं है, हम चाहते हैं कि खुद डीक्लासीफाई हो जाए ये डॉक्यूमेंट, जिससे कि हमारा नाम साफ हो जाए। तो एम्बेसी ने कहा कि जो भी एलिगेशंस हैं Saudi Arabia के खिलाफ वो पूरी तरह से गलत हैं, लेकिन जो विक्टिम्स के परिवार हैं उनका ये मानना है कि ये Saudi Arabia की संलिप्तता को दिखाता है और हो सकता है कि ये लोग फिर से Saudi Arabia पर केस करने की प्लानिंग करें। अभी ऐसा चल रहा है कुछ प्लान, तो हो सकता है कि फिर से ये इस रिपोर्ट के बेसिस पर ये कोर्ट में केस कर दें, क्योंकि इस रिपोर्ट में, इस डीक्लासिफाइड रिपोर्ट के बेसिस पर ये साफ कहा जा सकता है कि सऊदी गवर्नमेंट के जो टॉप ऑफिशियल्स या काउंसलेट के ऑफिशियल्स हैं उन्होंने 9/11 के आतंकवादियों की मदद करी थी, वो अलकायदा के प्लान में शायद इन्वॉल्व भी थे और उन्होंने यहाँ पर लॉजिस्टिकल सपोर्ट भी इन्हें प्रोवाइड किया था। अब इस रिपोर्ट का अमेरिका सऊदी रिलेशंस पर क्या असर हो सकता है? देखो, अमेरिका सऊदी के रिलेशंस वैसे पिछले 70 सालों से काफ़ी स्ट्रांग हैं, लेकिन ये काफ़ी पॉलिटिकली डेलिकेट रिलेशंस हैं। इतना आसान नहीं है। हमें लगता है कि Saudi Arabia America best friend है, लेकिन इनके आपस में बहुत प्रॉब्लम्स चलती रहती हैं, छोटी मोटी इंटरनल इनके प्रॉब्लम्स आती रहती हैं। तो अभी जैसे रिसेंट एक प्रॉब्लम आई थी फेब्रुअरी में, तब क्या हुआ था कि एक रिपोर्ट थी यूएस गवर्नमेंट की, उसमें क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान का नाम लिया गया था कि मोहम्मद बिन सलमान खुद पर्सनली संलिप्त थे किसमें, जमाल खाशोगजी के मर्डर में। और ऐसा जनरली होता नहीं है कि रॉयल फैमिली के किसी डायरेक्ट मेंबर का नाम आप ले लो रिपोर्ट में, लेकिन जब ये रिपोर्ट में नाम लिया गया तो इससे यूएस गवर्नमेंट से नाराज़ हो गया Saudi Arabia. और जो डेमोक्रेट्स हैं, यानी कि जो बाइडन की खुद की पार्टी है, वो तो कह रही थी कि पनिश करो मोहम्मद बिन सलमान को, सैंक्शन किया जाए। हालांकि सैंक्शन वगैरह तो नहीं किया इन्होंने कुछ, क्योंकि Saudi Arabia USA का सबसे बड़ा पार्टनर है हथियारों के मामले में। जितने भी अमेरिका के एक्सपोर्ट्स होते हैं हथियारों के, उनमें सबसे बड़ा परचेज करने वाला या खरीदने वाला कौन है? Saudi Arabia. तो बाइडन ने क्या कहा कि कुछ समय के लिए हम Saudi Arabia को हथियारों की जो एक्सपोर्ट है उस पर थोड़ा सा रोक लगा देंगे ऑफेंसिव पर्पस के लिए, यानी कि अगर जो भी मिसाइल या कोई फाइटर जेट्स हमला करने में काम आते हैं उनको हम Saudi Arabia को नहीं बेचेंगे, लेकिन जो डिफेंसिव वेपन्स हैं जैसे कि थाड मिसाइल डिफेंस सिस्टम्स एटसेट्रा, इनको हम बेचेंगे। तो ये पॉलिसी कुछ समय के लिए उस समय लाई गई थी, लेकिन देखना होगा कि ये कितने समय तक चलती है, क्योंकि कोई भी अमेरिकी राष्ट्रपति Saudi Arabia के सामने ज़्यादा समय तक टिक नहीं पाया है। सभी ने जाकर वहाँ पर नाच गाना, दोस्ती यारी सब करी है। तो चाहे वो जॉर्ज बुश हो, चाहे वो बराक ओबामा हो, सबने जाकर वहाँ सोने की चेन पहनी है, सब तलवारें लेकर नाचे हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो एक डोनाल्ड ट्रंप का भी है, यूट्यूब पर आप देखिएगा। तो डोनाल्ड ट्रंप जो हैं, जो पहले Saudi Arabia को बहुत बुरा भला कहते थे, यानी कि आप देखो 2017 के इनके ये स्टेटमेंट हैं, इन्होंने तो साफ कह दिया था कि Saudi Arabia was behind 9/11, और उनकी पहली फॉरेन ट्रिप कहाँ पर थी? Saudi Arabia. वहाँ जाकर उन्होंने भी यही मेडल वगैरह पहने, तलवारें लेकर नाचे। तो आप वीडियो देख लेना, आप समझ जाओगे। तो कुल मिलाकर मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप Saudi Arabia को ओपनली बुरा भला कहते थे, वो तक वहाँ जाकर उनके साथ अच्छे रिश्ते बनाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि Saudi Arabia ऑयल एक्सपोर्टर है। Saudi Arabia का ऑयल और उस रीजन में, मिडिल ईस्ट में पार्टनरशिप के लिए Saudi Arabia की आवश्यकता अमेरिका को है। इनफैक्ट Saudi Arabia और अमेरिका के बीच के रिश्ते पिछले 20-25 सालों में सबसे मजबूत डोनाल्ड ट्रंप के कार्यकाल में थे। इसका बेस्ट एग्जांपल है अब्राहम अकॉर्ड्स, जो डोनाल्ड ट्रंप की मध्यस्थता के कारण हुए, और दूसरा ईरान के खिलाफ पूरी तरह से पॉलिसी पलट गई यूएस की, जहां ओबामा के कार्यकाल में ईरान के साथ समझौता किया था उन्होंने पी फाइव प्लस वन वाला, डोनाल्ड ट्रंप के समय वो समझौता पूरी तरह से नकार दिया गया। अब ये देखना है कि जो बाइडन Saudi Arabia की तरफ क्या पॉलिसी रखेंगे, क्या वो भी जाकर वहाँ तलवार लेकर हाथ में डांस करेंगे या नहीं करेंगे, ये सब अभी देखना होगा। इस साल के अंत तक हम देखते हैं कि क्या फॉरेन पॉलिसी रहती है। तो अभी इनके खुद की पार्टी के कई सदस्य, जैसे Bernie Sanders, who is extreme left wing even in Democratic Party, ये तो साफ तौर पर कहते हैं कि Saudi Arabia के जो रूलर हैं दे आर मर्डरस थग्स। और बर्नी सैंडर्स, आपको याद दिला दूं कि ये प्रेसिडेंशियल रेस में थे, ये भी शामिल थे, डेमोक्रेटिक नॉमिनी थे ये प्रेसिडेंशियल रेस में। तो ये अपनी पार्टी में बार बार जो बाइडन पर प्रेशर एग्जर्ट करते हैं कि Saudi Arabia को सैंक्शन करो। तो अभी तक तो कोई सैंक्शन किया नहीं है और मुझे नहीं लगता कि कभी सैंक्शन करने वाले हैं, लेकिन हाँ थोड़ी बहुत पॉलिसी चेंज हो सकती है। डेमोक्रेटिक पार्टी में ऐसे कई लोग हैं जो ओपनली Saudi Arabia के खिलाफ बुरा भला कहते रहते हैं। जैसे रिसेंटली तुलसी गैबार्ड का भी एक ट्वीट था, वो ट्वीट आप पॉज करके पढ़ सकते हैं। इन्होंने कहा कि, नाम लेकर कहा कि Pakistan, Turkey, Iran, Saudi Arabia, इन सब की जो डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसीज़ हैं क्रिश्चियंस, हिंदूज, बुद्धिस्ट, एथिस्ट के अगेंस्ट, ये सभी गलत हैं और इस्लामिस्ट आइडियोलॉजी के कारण 9/11 हमला हुआ था और इसके बावजूद अमेरिका Saudi Arabia के साथ अभी भी अच्छे संबंध रखता है। तो ये थी इस डीक्लासिफाइड रिपोर्ट और सऊदी यूएस रिलेशंस पर एक छोटी सी चर्चा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें, कमेंट में अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। आपका लाइक यूट्यूब एल्गोरिथम को ये बताता है कि वीडियो अच्छा है और वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक उसकी पहुंच होती है। So do like the video, और अगर अच्छा नहीं लगा तो भी कमेंट में बता दो क्या अच्छा नहीं लगा। बस अपनी भाषा को सिविल रखें, दैट्स ऑल आई आस्क. और अगर आप UPSC की तैयारी करना चाहते हैं तो Unacademy प्लेटफॉर्म पर लाइव पढ़ सकते हैं भारत के बेस्ट एजुकेटर्स से। और यहाँ पर जो कोर्स है प्लस जीएस या प्लस कॉम्बो का, अभी सब पर एडिशनल 10% डिस्काउंट चल रहा है। तो देखो 10% डिस्काउंट तो आपको मिल जाएगा अगर आप महिपाल कोड यूज़ करोगे, लेकिन उसके अलावा 10% डिस्काउंट और मिल जाएगा अभी केवल 17 आज की तारीख तक, 17 सितंबर तक। तो इसमें आपको जो कॉम्बो कोर्स है जिसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों की क्लासेस, दोनों की टेस्ट सीरीज और किताबें सब कुछ मिल जाएगा। That is just for forty six thousand seven hundred and forty rupees. तो इससे बेटर प्लान आपको पूरे इंडिया में ऑफलाइन ऑनलाइन कहीं नहीं मिलने वाला है। You can go and search for it everywhere. और Unacademy में जितने भी बेस्ट टीचर्स हैं पूरे देश के, वो सब अब यहीं पर पढ़ा रहे हैं। तो ऑलवेज गो फॉर Unacademy. अभी एक 20 किताबों का सेट अगर आप एक साल से ऊपर का कोई भी कोर्स लेते हो आपको फ्री में मिल जाएगा। ये कोर्स ईएमआई ऑप्शन पर भी अवेलेबल है। ईएमआई को कैसे अवेल करना है बहुत ही सिंपल तरीका है। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाओ, पहला जो लिंक आपको दिख रहा है गूगल फॉर्म का एक लिंक है, उसको क्लिक करो, उसमें अपना फोन नंबर या बेसिक कॉन्टैक्ट डिटेल्स डाल दो। हमारे टीम मेंबर आपको संपर्क करेंगे, आपको पूरा गाइड कर देंगे कि कैसे ईएमआई प्रोसेस को एक्टिवेट करना है। Remember there is no interest, there is no hidden charge, nothing. बिल्कुल एक या दो घंटे के अंदर सारा काम हो जाएगा और आप आराम से हर महीना एक छोटा सा अमाउंट पे करके अपनी पढ़ाई को जारी रख सकते हैं। यहाँ पर प्लस और आइकॉनिक जो दो कोर्सेज हैं उनके सबके डिटेल्स यहाँ दिए गए हैं। 1 ईयर 2 ईयर सब्सक्रिप्शंस के प्राइसेस हैं। याद रखिए नॉर्मल भी आप कोई भी सब्सक्रिप्शन लेते हैं, कोई भी सब्सक्रिप्शन, उसमें आप महिपाल कोड यूज़ करेंगे तो आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा, चाहे आप UPSC का सब्सक्रिप्शन हो, एसएससी, कोई भी एग्जाम का। ऑलराइट। और सब्सक्रिप्शन लेने का फायदा ये है कि देखो जैसे कि जो मेरे प्लस कोर्स हैं या दूसरे एजुकेटर्स के प्लस कोर्स हैं, आप उनको अवेल कर सकते हो।
तो मेरा अभी पोस्ट इंडिपेंडेंस का कोर्स अभी ऑनगोइंग है, दो क्लासेस हुई हैं इसकी, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तीन फ्री टेस्ट सीरीज हैं, इनका फायदा उठाइए और ये रेगुलर बैचेस जो बनते हैं हर वेडनेसडे को, इनको ज्वाइन कर लेना जैसे ही सब्सक्रिप्शन लेते हो तो। Thank you very much for watching this, have a great day.